नमस्ते किसान भाई हो तेलंगाना के स्टेड है शाह साप उसके बाद में आधित्य साब है बेंगलोर से मैं आगया आज खिरोडा गाउ में अमारे जो विट्टल दाने सर है उनके खेत में तो किसान भाईयों आपको एक इतकी आनन की बाद बोलता हूँ कि यहाँ पे हमने देड मैना पहले विजिट किया था दाने सर के खेत में इनके पिता जी भी है हमारे साथ में तो बाबु जी का जो है पूरा अभी ये करते है पूरा तो यहाँ पर हमने जो विजिट किया था, तो दाने सर के खेत में जो आमरूत का प्लोट है, इनके उपर सब टोटल इसकी डिपेसेंसी थी, माइक्रो न्यूटिन की डिपेसेंसी थी, उसके बाद में निमेटोट का प्राब्लम था, फल की साइज अच्छी नहीं बन रही थी यह नैचरल करते थे पूरा, लेकिन जो इल आना चाहिए, वो इतना नहीं आता था, अभी हमने इनको पूरा अननपूर्णा, भूमी संजविनी, सब कुछ मल्टिप्लेस का जो रिकमेंडेशन किया था, अभी आप लोग देख सकते हैं कि इतना बड़ा रिफ्लेश आ गया आज लोग हम यहाँ पर देखने के लिए आ गए तो इतना बैतरिन प्लाट है, तो मैं हमारे जो यहाँ के प्रगतिशिल किसान है, हमारे जो विट्टल सर उनको पूछता कि आपको कैसा लगाई है, त्रीट्मेंट के बाद, अभी तो यह बात बोलने के रहे तो कामेल साहि हमारे को बोला कि यह डालो जो खतका जो है, हमारे का है, स्प्रेका है, सब यह देने के बाद अभी आपके सामने सब पूजिशन बनी हुई है, बढ़िया, रेड़ी सर आपको कैसा लगाई है अभी देखने के लिए अच्छा है, परवन है, प्रॉब्लम ने, बढ़ी आए त्री टाइप में है, वो एक बड़ा वाला है, चोटा वाला है, पुरा फ्लावर भी है, टोटल ट्वेल मन्थ हम कंटिन्यू करते हैं इसको, आपको कैसा लगा है शास आपको अच्छा लग रहा है, अभी तो क्राप भी डिफ्रेंट डिफ्रेंट स्टेज में है, अभी त अभी बारे महिने लोग खा रहे, क्योंकि इनका रोड पर प्लाट है, आते जाने वाले लोग बहुत चालू रहे थे, और इनका ये फेमस हो गया अभी, तो बड़िया रहेगा विट्टल संथ, बड़िया रहेगा पुरा में एक दम बड़िया जलो, धन्यवादू